हेलो फैंस दुआ क्लासिस प्राव सभी का स्वागत है आज हम इस वीडियो के माध्यम से शोर्ट राइटिंग टास्क विद विजुल एड हमें दोस्तों एक शोर्ट राइटिंग एक हमें पेराग्राफ लिखना है जिसमें कि हमें एक पिक्चर दे रखी है उस पिक्चर को देखकर हमें टास्क लेकर उसका में पेराग्राफ लिखना है जो कि हम इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे दोस्तों अभी आपको इस वीडियो के माध्यम से एक पिक्चर दिखाई दिया रही है इस पिक्चर को ध्यान पुरूक देखना है और हमें एक पेराग्राफ भी लिखना है जैसा कि दोस्तों आप पिक्चर देख रहे हैं या दोस्तों एक मास्क भी है यानि यह है कोविड-19 के बारे में इस पिक्चर में जो कुछ दे रखा है तो दोस्तों हम लिखते हैं कोविड-19 के बारे में COVID-19 Coronavirus which is commonly called COVID-19 Coronavirus जिसे आम तोर पर COVID-19 कहा जाता है It is an infectious disease यह संक्रामक रोग है It is virus that is impacting the whole world यह एक ऐसा virus है जो पूरी दुनिया को परबावित कर रहा है It spreads through contact from person to person यह एक व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति के संप्रक में आने से खेलता है COVID-19 was freshly identified in December 2019 in Wuhan city of China in March 2020 COVID-19 के पहचान दिसंबर 2019 में Wuhan में हुई थी March 2020 में चीन का शहर जो था WHO ने COVID-19 गोशित किया था March 2020 WHO declared the COVID-19 outbreak a pandemic March 2020 में WHO ने वेश्विक महामारी गोशित की थी Now it has spread throughout the world अब यह पूरी दुनिया में फेल गया है Virus spread by the droplets generated from the cough or sneeze of an infected person संक्रमित व्यक्ति की खांसी या सिंख से यह virus फेलता है No mask, no entry तो दोस्तो यह था COVID-19 के बारे में paragraph दोस्तो एक्जाम्स के लिए काफी महत्वपून है COVID-19 क्योंकि अभी पिछले 2-3 वर्सों से हम COVID-19 बीमारी को देख रहे हैं तो दोस्तो यह एक्जाम्स के लिए काफी महत्वपून है आप इसे ज्यानपूर्वप याद कर लें धन्यवाद दोस्तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई प्याग्राफ के साथ तब तक जय हिंट जय भारत